नमस्कार आप देख रहें न्यू सिक्सी नाइन चैनल और मैं हूँ आपके साथ अंकेता चली रुक करते हैं खबरों की और राज़दानी भुबाल में शिफसेना जुला अधिक्ष कुलदी तिवारी की नेतर्त में महाराश्ट सरकार का पुतला जुलाया गया कि महाराश्ट सरकार महीना की सुर्क्षा करे लगातार वहां महीना का शुषण किया जौरा है उन पर अत्याचार किया जौरा है आध शुफ सेना भुपाल दौरा महाराश्ट सरकार का पुतला जलाया गया और साथी जो घटना है पिछले 15 दिनों में तीन इतनी बड़ी घटना है महाराश्ट में घटी है 13 अगस्त को बदलापुर का केस सामने आता है जिसमें दो बच्चियों के साथ दुषकर्म की कोशिश की गई या दुषकर्म हुआ नयाय मिलना तो दूर की बात है उनको अपनी कंप्लेन दर्ज कराने के लिए भी भटकना पड़ा 20 अगस्त को मुंबई के अकोला में केस सामने आया जिसमें छे बच्चियों के साथ यो अनुत पीडन किया गया और 22 अगस्त को मुंबई के नाकपाड़ा में ही महिलाओं के साथ यो अनुत पीडन किया गया महराष्ट सरकार किस जगा नंबर वन होना चाहती है महिला प्राद में नंबर वन हो गई है महराष्ट सरकार बलातकार को पेश्विक कहा जाता है कि पाश्विक करत है पशुक रूरता है लेकिन ये तो पशुवों का अपमान है क्योंकि बलातकार पशु भी नहीं करता महराश्च शरकार को शर्म आनी चाहिए उन्हें महिला सुरक्षा की जो ढोंग रचा रखा है महिलाओं के लिए महिलाओं से माफी मांगनी चाहिए और साथ यह मांग करते हैं कि ग्रह मंत्री और शिंदे जी को इस्तिफा देना चाहिए आज सिपसे ना भोपाल द्वारा महाराथ सरकार का पुतला दहन किया गया है जिस तरीके से बिगत कुछ दिन पहले महाराष्ट में इस्कूल में दो बच्चियों के दाथ वहाने इत्पीरेंड किया गया है सरकार दोरा उसकी अनोनी गई पिटसासन दोरा बारा घंटे पंदा घंटे उसको एफाई आर की रिजिस्टर करने के लिए कहीं न कहीं इंतजार करवाना पड़ा इसी तरह की और खपरे देखने के लिए बने रहे हमारे साथ देखते रहें न्यू 69 चैनल जब तक लिए धन्यवाद